नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का kanoonigyan चैनल। दर्शकों, कई बार यह होता है कि किसी व्यक्ति के द्वारा किसी कागज़ पर हस्ताक्षर कर दिए जाते हैं और बाद में उसे ऐसा लगता है कि मैंने इस कागज़ पर हस्ताक्षर कर दिए, यह मेरी एक भूल थी, क्या मैं अब मेरे साथ क्या होगा या क्या हो सकता है। तो आइए इसी बात को इस वीडियो में हम जान लेते हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, ताकि अगले वीडियो जब भी मैं यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूं तो सबसे पहले विधिक जानकारी का वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दर्शकों, हमारे पास में एक कमेंट आई है एक दर्शक की। उनका ऐसा कहना है कि मान लीजिए मुझसे गलती से सीमांकन के समय बने प्रतिवेदन पर हस्ताक्षर कर देता हूं, तो क्या मुझे सीमांकन को चैलेंज करने में कोई परेशानी हो सकती है क्या? और इसी कमेंट के नीचे एक और कमेंट आई है, उनका कहना है सेम क्वेश्चन मेरा भी है। तो देखिए, ये प्रॉब्लम जो है कई लोगों को होती है कि जब उनके पास में कोई सूचना पत्र आता है तो उनके द्वारा उस पर हस्ताक्षर कर दिए जाते हैं। जब इनका जो है, इनका मैटर ये है कि इनका कोई सीमांकन हुआ होगा और सीमांकन के प्रतिवेदन पर इनके द्वारा, पंचनामे पर इनके द्वारा हस्ताक्षर कर दिए गए, क्या अब ये उस सीमांकन को चैलेंज कर सकते हैं? देखिए, मध्यप्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 129 जो है वह उसको अगर हम देखेंगे तो धारा 129 की उपधारा 1 से लेकर उपधारा 4 तक, 129 की उपधारा 4 तक की जो कार्रवाई होती है वह तहसीलदार महोदय की निगरानी में होती है। पहली कार्रवाई जो होती है वह ये होती है कि किसी व्यक्ति के द्वारा सीमांकन के लिए आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाता है तो उसमें सभी पड़ोसी कृषकों को सूचना दी जाती है। अब क्या होता है कि पड़ोसी कृषक यदि वहाँ पर उपस्थित नहीं होते हैं या उपस्थित हो भी जाते हैं तो उनकी मौजूदगी में उस भूमि का सीमांकन किया जाता है। सीमांकन होने के बाद में जो सीमांकन में पाया गया है उसकी एक रिपोर्ट और एक पंचनामा राजस्व निरीक्षक महोदय के द्वारा और पटवारी महोदय के द्वारा पंचों के समक्ष बनाया जाता है। अब वह पंचनामा जो रहता है वह उपधारा 3 और 4 में तहसीलदार महोदय के समक्ष, 3 में तहसीलदार महोदय के समक्ष प्रस्तुत होता है। तहसीलदार महोदय के समक्ष जब वह पंचनामा प्रस्तुत होता है तो तहसीलदार महोदय के द्वारा जो है जो व्यथित पक्षकार है उन सभी व्यथित पक्षकारों को वहाँ से सूचना पत्र जारी किए जाते हैं। अब व्यथित पक्षकार कौन रहता है? उस भूमि पर किसी भी व्यक्ति का कब्जा पाया गया है तो उस व्यक्ति को भी सुना जाना आवश्यक है, वह व्यथित पक्षकार कहलाता है। अब देखिए, यदि आपका किसी की भूमि पर जो है कब्जा निकला है और यदि आपने उस पंचनामे पर हस्ताक्षर कर दिए हैं तो ऐसी स्थिति में आपको सुनवाई का अवसर जो है तहसीलदार महोदय को देना होगा। तहसीलदार महोदय के समक्ष आप आपत्ति प्रस्तुत कर सकते हैं और आप अपनी बात वहां पर रख सकते हैं। यदि तहसीलदार महोदय ने सीमांकन की पुष्टि करने से पहले इस प्रकार का कोई सूचना पत्र आपको नहीं दिया है, आपको अपनी बात रखने का अवसर अगर नहीं दिया है, तो ऐसी स्थिति में आप जो है धारा 129(5 के तहत जो है एसडीओ महोदय के वहाँ आवेदन प्रस्तुत कर उस सीमांकन को चुनौती दे सकते हैं। उस पर हस्ताक्षर कर देने मात्र से यह नहीं होता है कि उस सीमांकन की पुष्टि विधिवत हुई है। वह केवल पंचनामा बना था और पंचनामे पर आपने उपस्थिति के हस्ताक्षर किए थे, लेकिन आपकी उपस्थिति के पश्चात भी तहसीलदार महोदय को आपको सुनना चाहिए और यदि तहसीलदार महोदय ने आपकी सुनवाई नहीं की है तो ऐसी स्थिति में आप 129(5 में मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 129(5 में एसडीओ महोदय को आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकते हैं और उस किए गए सीमांकन को चुनौती दे सकते हैं। अब एसडीओ महोदय को यदि ऐसा प्रतीत होता है कि जो तहसीलदार महोदय के द्वारा की गई कार्यवाही जो है वह मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 129 की उपधारा 1 लगाए 4 के तहत नहीं की गई है, अर्थात जैसा कि मैंने बताया कि उसकी विधिवत पुष्टि नहीं की गई है, अर्थात आपको सुनवाई का कोई अवसर नहीं दिया गया है, आपको आपकी बात रखने का कोई अवसर नहीं दिया गया है, ऐसा यदि एसडीओ महोदय को लगता है तो एसडीओ महोदय पुनः उस भूमि का सीमांकन करवाने के लिए आदेश पारित कर सकते हैं। फिर से सभी पड़ोसी कृषकों को सूचना पत्र जारी किए जाएंगे और उसके बाद में जो सीमांकन प्रतिवेदन आएगा उसकी पुष्टि से पूर्व फिर से एसडीओ महोदय सभी व्यथित पक्षकारों को सुनेंगे और उसके बाद में अंतिम पुष्टि एसडीओ महोदय करेंगे। तो मैं विश्वास रखता हूं कि दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो यदि अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए तथा यदि यह उपयोगी लगता है वीडियो तो आप इसको अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। यदि आपका भी कोई सवाल है तो आप उसको कमेंट के माध्यम से इस वीडियो की कमेंट बॉक्स में रख दीजिए। हो सकता है अगले वीडियो में आपके सवाल का जवाब आपको वीडियो के माध्यम से इसी चैनल पर मिल जाए। तो विश्वास करता हूं कि आज की जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रहेगी तथा आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।